महाभारत में जयद्रथ सिंधु प्रदेश के राजा थे। इनका विवाह कौरवों की एकमात्र बहन दुशला से हुआ था। जयद्रथ सिंधु नरेश वृद्धक्षत्र के पुत्र थे। वृद्धक्षत्र के यहाँ जयद्रथ का जन्म काफी समय बाद हुआ था और उन्हें साथ ही यह वरदान प्राप्त हुआ कि जयद्रथ का वध कोई सामान्य व्यक्ति नहीं कर पाएगा। उसने साथ ही यह वरदान भी प्राप्त किया कि जो भी जयद्रथ को मारकर जयद्रथ का सिर जमीन पर गिराएगा, उसके सिर के हजारों टुकड़े हो जाएंगे। अर्जुन ने जयद्रथ का वध इसलिए किया क्योंकि जयद्रथ के कारण अर्जुन के पुत्र अभिमन्यु का वध चक्रव्यूह में हुआ। अभिमन्यु का वध चाहिए कारण जयद्रथ था, इसलिए इसका बदला लेने के लिए अर्जुन ने जयद्रथ का वध किया। जयद्रथ का सिर कहाँ जाकर गिरा, उसके बाद क्या हुआ? अर्जुन ने श्री कृष्ण की चेतावनी ध्यान से सुनी और अपनी लक्ष्य की ओर ध्यान कर बाण छोड़ दिया। उस बाण ने जयद्रथ का सिर धड़ से अलग कर दिया और उसे लेकर सीधा जयद्रथ के पिता की गोद में जाकर गिरा। पांडव चौसर के खेल में दुर्योधन से हार गए थे, तब उन्होंने बारह वर्ष का वनवास स्वीकार किया था। इस अवधि में पांडव द्रौपदी और माता कुंती के साथ वन वन भटक रहे थे। एक दिन जयद्रथ की नजर द्रौपदी पर पड़ी और उसने द्रौपदी का हरण कर लिया, जिसके बाद पांडवों ने उसे रोककर उसे युद्ध में पराजित किया और उसके वध करने को सजा हो गए। तब अर्जुन ने भीम को याद दिलाया कि जयद्रथ दुशाला का पति है और बहन के पति का वध नहीं किया जा सकता है। तब भीम ने गुस्से में जयद्रथ का मुंडन कर उसके सिर पर पांच चोटी छोड़ दी। बस इस घटना के बाद से जयद्रथ पांडवों का दुश्मन हो गया और क्रोध की अग्नि में बार बार उनसे प्रतिशोध लेने की योजना बनाने लगा, जिसका मौका उसे महाभारत युद्ध के दौरान मिला। जब महाभारत युद्ध के दौरान अर्जुन पुत्र अभिमन्यु ने आचार्य द्रोण के बनाए हुए चक्रव्यूह में प्रवेश किया, तब पांडव भी उसके पीछे पीछे प्रवेश करने के लिए दौड़े। ऐसा इसलिए क्योंकि अभिमन्यु को चक्रव्यूह में प्रवेश करना तो आता था, लेकिन उसे भेदना नहीं। ऐसे में जब अर्जुन क्यों अपने बेटे के हाथों मारे गए अर्जुन ने अपने पुत्र के साथ चक्रव्यूह में प्रवेश करने का प्रयास किया, तब जयद्रथ ने अर्जुन का रास्ता रोक दिया। अर्जुन को युद्ध के बहाने से जयद्रथ किसी अलग स्थान पर ले गया और जब तक अर्जुन जयद्रथ को परास्त कर युद्ध भूमि में पुनः लौटते, तब तक अभिमन्यु का कौरवों के हाथों वध हो चुका था। इसी कारण से अर्जुन ने जयद्रथ को अभिमन्यु के वध का मुख्य कारण मानते हुए उसके वध की प्रतिज्ञा ली। प्रतिज्ञा के अनुसार या तो सूर्य ढलने से पहले अर्जुन उसका वध कर देंगे या फिर वो अग्नि में प्रवेश कर आत्मदाह करेंगे। इसे जरूर पढ़ें। महाभारत में आखिर क्यों अर्जुन को एक साल तक रहना पड़ा था एक महिला बनकर? कौन सा वरदान था जयद्रथ के पास? जयद्रथ को यह वरदान प्राप्त था कि जो भी कोई उसको मारेगा और उसका शीश धड़ से अलग करेगा, उसकी भी मृत्यु हो जाएगी। जैसे ही जयद्रथ का शीश जमीन पर गिरेगा, उसका सिर काटने वाले के सिर में भी विस्फोट हो जाएगा। इस वरदान को ध्यान में रखते हुए श्री कृष्ण ने अर्जुन को जयद्रथ का शीश काटकर उसके पिता की गोद में फेंकने को कहा। अर्जुन ने भी ऐसा ही किया। इस तरह जयद्रथ का वध भी हो गया और अर्जुन की प्रतिज्ञा भी पूर्ण हुई। तो ये इस कारण से अर्जुन जयद्रथ को मारना चाहते थे।